दोस्तों, इंडियन पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन की Tricks की सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आज के इस एपिसोड में हम करने जा रहे हैं fundamental rights का कंटिन्यूएशन। लास्ट वीडियो में हमने करा था fundamental rights का ही पार्ट वन, जिसमें हमने कुछ आर्टिकल्स को थोड़ा सा हमने आपको सिंप्लीफाई करके बताया था कि कैसे आप इनको लर्न रख सकते हैं। यानी कि आप जानते हैं कि किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर आप पढ़ रहे हैं, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हर एक गवर्नमेंट जॉब में पूछा जाने वाला और बच्चों को सबसे ज्यादा परेशान करने वाला ये आर्टिकल्स होते हैं जो लर्न नहीं होते हैं बच्चों से, जो याद नहीं होते बच्चों को। सो, मैंने आपके इस काम को सिंप्लीफाई किया है और आज एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ साथ में ही आपको आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन पे आपको बहुत सारे ऐसे मॉक टेस्ट मिलेंगी गवर्नमेंट जॉब्स के लिए। किसी भी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, मॉक टेस्ट आपको फ्री मॉक टेस्ट मिलेंगे, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज अपने इस सीरीज में आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, राइट टू इक्वलिटी, फ्रीडम, और ये हमने दो ऐसे लास्ट क्लास में हमने किए थे, इनको Tricks मैंने बताई थी आपने कैसे करना है। तो अब सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड जंप करते हैं, बगैर किसी फजूल टाइम वेस्ट किए सीधा जंप करते हैं आर्टिकल 23 तक। आप जानते हैं कि हमारे जो fundamental rights हैं 12 टू 30, 12 टू 35 ऑफ the मतलब Indian Constitution में जो आर्टिकल्स आते हैं हमारे fundamental rights आते हैं, ठीक है। नाउ यहां पे आपको समझना क्या है, समझना आपको क्या है, यहां पे देखिए right to right against exploitation जो है ये आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 में आते हैं। यानी कि अब आपको याद होगा, मैं एक बार आपको रिवाइज कर देता हूं। आपको मैंने जो सबसे पहले ट्रिक बताई थी कि सबसे बड़ी परेशानी क्या होती है यार, पता है आपको, असल में जो हमारी जो fundamental rights की जो सीक्वेंस है ना, वो हमें याद नहीं रहती है। तो उसके लिए मैंने आपको सीक्वेंस बताई थी E F E E F E R R, तो छोटा करके पी और आर। तो right to equality, right to freedom, right against exploitation. उसके बाद आ, मैंने आपको क्या था, right to freedom of religion, ठीक है, right to freedom of religion, freedom to manage religious affairs, ठीक है, cultural and educational rights, cultural and educational rights, cultural and educational rights और right to cultural and educational rights और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ठीक है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। और इनका मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी कि इस uh, मतलब इक्वालिटी में कितने आपके आर्टिकल्स आते हैं, फ्रीडम में कितने आते हैं, इसमें एक्सप्लॉइटेशन में कितने आते हैं, इसमें कितने आते हैं, इसमें कितने आते हैं, उनके भी मैंने कोडिंग्स आपको बता दी थी। अगर आपने नोट्स बनाए हैं, बहुत अच्छे से आपने नोट्स में बनाया है और उसको बार बार रिवाइज करेंगे, डेफिनेटली जिंदगी भर नहीं भूलोगे आप और लिटरली दुआएं दोगे आप मुझे। नाउ यहां पे देखिए, अब ये जो आर्टिकल 23 है, आर्टिकल 23 में क्या बोल रहा है कि prohibit, prohibition of traffic in human being and forced labour. अब इसको आप कैसे याद रख सकते हैं? देखिए इसको आपने क्या काम करना है, देखिए आपको मैंने पिछली ट्रिक में बताया था कि फ्रीडम, फ्रीडम जो है वो ला, पहला मैंने आपको लॉ, पहला, पहली वाली ट्रिक मैंने बताई थी आपको, लॉ, लॉ हमें क्या करता है, हमारा डाउट को क्लियर करता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा मैंने आपको बताया था लॉ क्या करता है, लॉ क्लियर करता है चीजों को, ठीक है। अब तीसरी चीज यहां से कंटिन्यूएशन, लॉ रिमूव, लॉ मतलब लॉ को अगर आप अच्छे से नहीं पढ़ते हैं या करते हैं तो आपको डाउट होगा, या ऐसे भी आप इस, इस वे में भी याद रख सकते हैं कि लॉ जो है वो हमारे डाउट्स को क्लियर करता है, लॉ रिमूव्स डाउट या लॉ क्लियर करता है डाउट्स को। तो दूसरा है लॉ क्लियर। अब लॉ इसमें भी, इसमें भी मैंने आपको बताया था कि हंड्रेड एमआरपी, एमआरपी मतलब 100 एमआरपी, 100 एमआरपी मतलब ये कि किसी चीज का एमआरपी जो है वो 100 है, एस ए यू। तो फ्रीडम में मैंने आपको बताया था कि speech, assembly, union, movement, residence, profession, इस तरह का मैंने आपको बताया था। नाउ लेट्स मूव अहेड। अब ये तीसरी ट्रिक है आज की, और इसमें हमने क्या करना है, ट्रैफिक, ट्रैफिक एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ट्रैफिक एम्प्लॉयमेंट। तो ट्रैफिक एम्प्लॉयमेंट आपका ट्रिक है आर्टिकल ट्वेंटी, 23 और 24 का। तो जब आपको ट्रैफिक मतलब माइंड में स्ट्राइक करेगा तो आपको याद आएगा कि भाई ये प्रोहिबिट करता है trafficking of human being and force labour. जब आपको एम्प्लॉयमेंट आएगा तो प्रोहिबिट करता है employment of children in hazardous jobs. ये है आपका, ये है आपका ट्रिक आपकी जो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन है। उसके बाद right to the freedom of religion, अब है आपका आर्टिकल 25। अब आर्टिकल 25 में इसमें यहाँ पे आपने क्या ट्रिक रखनी है, देखो आर्टिकल 25 से लेकर 28 के बीच में, इसमें आपने याद ये रखना है, ट्रिक ये याद रखनी है, ट्रिक आपने ये याद रखनी है, इसमें आपने कौन, मैन, ठीक है, कौन मैन, कौन मैन, टैक्स अटेंड, इसको आप इस तरह से लिख सकते हो, कौन मैं, कौन मैं टैक्स, टैक्स अटेंडेंस दूं, ये काइंड ऑफ ये ट्रिक क्या है कि कौन मैं टैक्स अटेंडेंस दूं, तो टैक्स अटेंडेंस कौन मैं टैक्स अटेंड करूं, कौन मैं टैक्स, कौन मैं टैक्स अटेंड करूं, तो ये है फ्रीडम ऑफ कॉन्साइंस। मैन मैं क्या है, कौन man, man freedom to manage the religious, religious affairs. उसके बाद है टैक्स, तो prohibit tax for promoting particular religion, ठीक है। उसके बाद है आपका अटेंडेंस, तो ये बोल रहा है कि ensure the freedom as to attendance of religious instruction as per the certain institutions. तो कौन मैं टैक्स अटेंड अटेंडेंस, या आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि कौन मैन टैक्स अटेंडेंस, ठीक है, कौन मैन, कौन मैन, कौन मैन टैक्स अटेंडेंस, इतना भी याद रख सकते हैं आप। जैसे आपको सूट करता है, जैसे आपको कंफर्टेबल लगता है वैसे आप करिएगा, ठीक है। नाउ आपका लास्ट है आपका ट्वेंटी, आर्टिकल 29 और ट्वेंटी, आर्टिकल 29 और 30। तो अब 29 आर्टिकल क्या कहता है, protect cultural and educational rights of minorities, और ये बोलता है कि ये right to administer and establish educational institutions. तो आर्टिकल 29 और 30 यही बताते हैं। तो 29 को हम कैसे याद रख सकते हैं, यहाँ पे article twenty nine, let me write it down, culture, culture, culture minority, culture minority. तो बस इतना ही याद रखना है आपने कि हाँ भाई ये जो ये जो आर्टिकल 29 और 30 बोलता है वो कल्चर और माइनॉरिटी की बात करता है, मतलब कल्चर और माइनॉरिटी की बात करता है। अब ये कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की आ, मतलब की बात करता है माइनॉरिटीज का, और ये माइनॉरिटीज को इसमें दोनों में माइनॉरिटीज की ही बात की जा रही है, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। तो ये कल्चरल एजुकेशनल राइट्स, अब ये आर्टिकल 29 ये आ गया, ठीक है, माइनॉरिटीज और ग्रांट्स माइनॉरिटी, तो इसी में फिर आपका माइनॉरिटीज को ये राइट देता है कि वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को इंस्टीट्यूशंस को एडमिनिस्टर कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं, एस्टेब्लिश कर सकते हैं। Article 32, article 32 provide provide the right to constitutional remedies, ठीक है। अब ये जो आर्टिकल 32 है दोस्तों हमारा, आर्टिकल 32 को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे याद रखिएगा, इसको हम बोलते हैं heart and soul and soul of the Indian constitution.
Heart and soul of the Indian Constitution, heart and soul of the Indian Constitution, इसको हम बोलते हैं राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो इसमें हमारा एक और आर्टिकल आता है, आर्टिकल 359, ठीक है, आर्टिकल 359, ठीक है, आर्टिकल 359 इसका सिमिलर आता है इसमें, जिसमें हमें ये हमें राइट देता है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। अब इसमें आगे हम रिट्स पढ़ेंगे, ठीक है, इसमें कुछ रिट्स हैं, रिट्स के लिए मैं अलग से वीडियो लाऊँगा कि आपकी जो रिट्स होती हैं, चार, अ, पाँच ऐसी रिट्स होती हैं, और रिट्स के लिए भी मैं आपको वो भी याद रखना मुश्किल हो जाता है, मैंडमस क्या होता है, सर्शियोररी क्या होता है, ठीक है, क्यो वारंटो क्या होता है, वो याद रखना मतलब वो कंफ्यूजिंग होते हैं और वो भूल जाते हैं, ठीक है। तो मैं आपको उनके लिए भी ट्रिक्स लेके आऊँगा, उनके, उनकी ट्रिक भी अलहदा से दूँगा आपको, उसकी फिक्र मत कीजिएगा आप। उसके बाद अगर हम बात करें तो उसके बाद आता है आपका आर्टिकल 32। तो आर्टिकल 32 क्या कहता है, इसको आपने याद रखना है, इसको हमने ये हमें 33, माफ कीजिएगा 33, 33 हमें, अ, 33 किसकी बात करता है हमारा, ये, ये पार्लियामेंट को powers, the parliament, parliament to abrogate, ये क्या करता है पार्लियामेंट को abrogate fundamental rights of the citizens, fundamental rights of armed forces, ठीक है, पैरामिलिट्री पुलिस फोर्सेस और इंटेलिजेंस एजेंसीज, ठीक है। तो अब ये जो बताया जाए कि ये जो law made under parliament article, article 33 can not be, इसको आप चैलेंज नहीं कर सकते हो, can not be challenge in any court of law, ठीक है, can not be challenged in any court of law. Okay, article 34, article 34 क्या कहता है, इसमें हम ये रिस्ट्रिक्ट करता है, restricts fundamental rights when martial law, where या वेयर बोलते हैं, where martial law is in force in area, ठीक है, आर्टिकल 34 ये चीज प्रोवाइड करता है। उसके बाद लास्ट आर्टिकल है आपका आर्टिकल 35, ठीक है। तो आर्टिकल 35 क्या बोलता है कि पार्लियामेंट जो है वो लॉ बनाता है to give effect to certain specified fundamental rights, ठीक है। तो ये this is all about the fundamental rights. तो उसके बाद एक और चीज मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, जो आपका आर्टिकल, आर्टिकल 21 है दोस्तों, राइट टू प्राइवेसी आता है आपका, ठीक है। एक बार मुझे थोड़ा रिमाइंड करने दीजिए। आर्टिकल 21 के अंदर आता है आपका right to personal life and liberty, मतलब राइट टू प्राइवेसी आता है इसके अंदर, ठीक है। तो ये थी आज की आ, जो ट्रिक, नेक्स्ट ट्रिक थी हमारी fundamental rights को लेके। उम्मीद करता हूं प्यारे दोस्तों आपको समझ आ गया होगा और आप इंजॉय कर पा रहे होंगे। तो मैं इसी तरह से आपके लिए इंडियन पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन से जितने भी Mnemonics Short Tricks हो सकते हैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। आपने कुछ नहीं करना है, आपने ज्यादा से ज्यादा लाइक्स करने हैं, शेयर करने हैं इन वीडियोस का अपने दोस्तों के साथ, और, और ऑफ कोर्स, और ऑफ कोर्स आपने डेफिनेटली सपोर्ट करना है हमें, ठीक है। तो बाकी हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलिए, बिल्कुल भी ना भूलिए। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर लें। ऐप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसी के साथ आज का हम यहीं पे कंक्लूड करते हैं। आ, तो इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।